मशहूर यूट्यूबर और लाखों के चाहने वाले youtuber elvish yadav की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। noida police ने अब कोर्ट में पेश करके उनकी धाराओं में संशोधन पेश किया है। पहले सेक्शन 20 लगाया गया था, अब 22 लगाया जाना है। आखिर ये सेक्शन 20 और 22 ndps act के तहत क्या सेक्शन होता है, इसमें क्या सजा होती है, यही जानने के लिए आज हम आ गए हैं लखनऊ और देश के जाने माने विशेषज्ञ हमारे साथ हैं, लीगल विशेषज्ञ हैं दिलीप जी। उनसे जानते हैं कि आखिर ये जो सेक्शन है क्या है, ndps act क्या होता है। सर आपका बहुत स्वागत है।
Thank you Anjali ji. NDPS act जो होता है वो नारकोटिक्स ड्रग्स और जो साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए बनाया गया है। ड्रग्स का इस्तेमाल मेडिसिनल पर्पस यानी कि दवाइयों में भी किया जाता है, तो अगर उनका यूज़ लाइसेंस के साथ और जो प्रेस्क्राइब्ड लिमिट है उसके अंतर्गत किया जा रहा है तो वो यूज़ वैलिड माना जाता है, अदरवाइज़ उसको इलीगल माना जाता है। elvish yadav के केस में उसका इलीगल यूज़ हो रहा था, जो rave party चल रही थी उसमें बिना लाइसेंस के और मात्रा से ज़्यादा यूज़ हो रहा था। और जो सेक्शन 20 और 22 का मैटर है, सेक्शन 20 ये कहता है कि अगर भांग जो कैनविस प्लांट्स होते हैं, भांग के रिस्पेक्ट में अगर उसके प्रोविजंस का कॉन्ट्रावेंशन किया जाता है तो धारा 20 लगेगी। लेकिन elvish yadav के केस में भांग का मैटर नहीं था, उनका जो साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस होते हैं वो ड्रग्स होती हैं जो केमिकल बेस होती हैं और उसमें एक केमिकल या एक से ज़्यादा केमिकल मिला के भी वो ड्रग्स बनाई जाती हैं। तो एक्चुअली में elvish yadav के केस में धारा 22 ही लगनी चाहिए थी, 20 गलती से मुझे लगता है पुलिस ने लगा दी होगी। तो 22 इसीलिए होती है जो, और उसमें जो सज़ा का प्रावधान है वो 20 साल तक है। वो डिपेंड करता है, तीन अलग अलग क्लॉज हैं, 1 साल से लेकर के 10 साल से लेकर के 20 साल तक की सज़ा और 2 लाख रुपए का फ़ाइन भी है। और कोर्ट को ये पावर है कि 2 लाख से बढ़ा के फ़ाइन और ज़्यादा भी कर सकती है, डिपेंडिंग की डेंसिटी ऑफ क्राइम कितना है।
सर क्या इसमें जमानत मिलना मुश्किल हो जाती, नहीं मिल पाएगी अब?
एनडीपीएस लगाया ही इसीलिए गया है कि उनको जल्दी जमानत ना मिले। और इसके पहले जो धाराएं लगाई गई थी elvish yadav के खिलाफ में वो आईपीसी की और वाइल्ड लाइफ एक्ट के अंतर्गत लगाई गई थी, जो जिनमें 10 साल से 7 साल से कम की सज़ा है। और जिन केसेस में 7 साल से कम की सज़ा होती है उसमें पुलिस को अरेस्ट करने की पावर नहीं होती है। बट जहां 7 साल से सज़ा एक्सटेंड कर जाती है वहां पर पुलिस डायरेक्ट किसी भी अभियुक्त को, किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट कर सकती है। तो एनडीपीएस की जो धाराएं लगाई गई हैं वो इसीलिए कि उसमें 10 साल से लेकर के 20 साल तक की सज़ा है, इसीलिए पुलिस ने उनको अरेस्ट किया और 14 दिन के जुडिशियल रिमांड पर भेजा है।
सर तो सर यानी कह सकते हैं कि elvish yadav की मुश्किलें पहले कम थी, अब ज़्यादा हो गई हैं।
हाँ, नेचुरली अब ज़्यादा हो गई हैं। 20 साल की सज़ा का प्रावधान अगर किसी सेक्शन में है और वो सेक्शन प्रूव हो जाता है तो सज़ा भी लंबी होगी और जमानत मिलना मुश्किल होता चला जाएगा।
सर एक बार जुर्माने को फिर से क्लियर कर दीजिएगा, अब इन्हें कितना जुर्माना देना पड़ सकता है?
नहीं, 2 लाख रुपए तक का प्रावधान है और वो प्रावधान मतलब वो 2 लाख रुपए बढ़ाने की पावर कोर्ट के पास है कि कोर्ट चाहे तो 2 लाख से ज़्यादा का भी फाइन लगा सकती है।
धन्यवाद सर हमें टाइम देने के लिए। तो दिलीप जी थे लीगल विशेषज्ञ जो बता रहे थे कि elvish yadav पे जो एक्ट पहले जो धारा लगी थी 20 और अब 22 लगाई गई है, उसमें कितना अंतर है। और ख़ास तौर पे उन्होंने ये भी बताया कि 22 लगने के बाद मशहूर youtuber elvish yadav की मुश्किलें बढ़ने जा रही हैं कि 20 साल की सज़ा है। जी हाँ, 20 साल की टोटल सज़ा है इसमें सेक्शन 22 में, और 2 लाख रुपए का जुर्माना है और कोर्ट चाहे तो इसको बढ़ा भी सकती। तब तक जुड़े मेरे साथ, मैं लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत। लोकल 18।